डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग चलते हैं नाइन्थ क्लास CBSE के लिए मैथ्स को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि हम लोग पीछे एक्सरसाइज 1.3 को पढ़े थे, सब तरफ से क्वेश्चन को किए थे। अब आइए हम एक्सरसाइज 1.4 के लिए कुछ थ्योरी समझ लेते हैं। पहले कुछ ऐसा चीज़ सीख लेते हैं ताकि आने वाले एक्सरसाइज 1.4 में हम लोगों को कोई प्रॉब्लम नहीं हो सके। तो सबसे पहले हम लोग आज सीखेंगे representation of real number on number line, यानी कि रियल नंबर का रिप्रेजेंटेशन, उसको रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, कहाँ पे, number line पे, ठीक है। यानी कि number line पे कोई भी रियल नंबर का रिप्रेजेंटेशन कैसे किया जाता है। जैसे आपको पहला सवाल आएगा कि आप 2.665 का रिप्रेजेंटेशन कीजिए, ठीक है। आप 2.665 का रिप्रेजेंटेशन कीजिए। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि एक नंबर लेना है, एक number line लेना है, ठीक है। और उस number line पे आप हमेशा जीरो से स्टार्ट करेंगे। यहाँ हो गया जीरो, यहाँ हो गया वन, यहाँ हो गया टू, यहाँ हो गया थ्री, बराबर बराबर डिस्टेंस पे यहाँ हो गया फोर, ठीक है। अब आपको ये पता करना होगा कि टू जो है, सबसे पहले यहाँ इस पॉइंट से शुरू करेंगे कि टू जो है कहाँ आता है। तो टू जो है टू पॉइंट है ना, टू पॉइंट सिक्स है, तो टू पॉइंट सिक्स जो है वो किसके किसके बीच आता है, तो दो और तीन के बीच आता है, दो और तीन के बीच आता है। यानी कि 2.665 जो ये नंबर है वो किसके किसके बीच आएगा, तो दो और तीन के बीच आएगा। तो दो और तीन के बीच आएगा तो आपको क्या करना है यहाँ पे कि टू और थ्री के को लेकर एक आपको लेंस लगाना होगा। ये देखिए लेंस, एक लेंस बनाना होता है और यहाँ पे ऐसे करना पड़ेगा, ठीक है। एक लेंस आपको बनाना होता है, ठीक है। दो और तीन को क्यों हम दो और तीन को घेरा लगाएं, क्योंकि ये टू पॉइंट जब है, टू पॉइंट है तो दो और तीन के बीच होगा, तो दो और तीन के बीच होगा तो टू वाले लाइन को यहाँ लाएंगे और तीन वाला लाइन को यहाँ लाएंगे। यानी कि अब जो हम लोगों का जो अब नया number line हो गया वो कितना number line हो गया, तो अब यहाँ हो गया दो और यहाँ हो गया तीन, ठीक है। अब इतना के बाद आपको क्या करना है, बीच में बिल्कुल एक बड़ा लाइन लेना होता है जो दो और तीन के बीचों बीच है, जिसको हम लोग 2.5 बोलते हैं। तो यहाँ कितना होगा, 2.1 होगा, 2.2 होगा, 2.3 होगा, 2.4 होगा, इतना होगा। और फिर इसके आगे का अगर फिल इन द ब्लैंक्स भरे तो यहाँ हो जाएगा 2.6, 2.7, 2.8, 2.9 और ये खुद उसके बाद थ्री हो जाएगा। उसके बाद क्या करना है कि हमें 2.6 दिखाना है ना, तो इस बार 2.6 है तो अब 2.665 दिखाना है। तो 2.6 कब आता है, तो 2.6 और 2.7 के बीच में आपको एक घेरा लगाना होगा। क्यों लेन लगाना होगा, क्योंकि 2.6 और 2.7 के बीच में नहीं आता है 2.66। तो अब यहाँ पे एक लेंस आपको लगाना होगा, एक यहाँ पे लेंस, लेंस ये लेंस का मतलब क्या है, ये लेंस जो है बड़ा करके देख रहा है। तो अब ये 2.6 को आगे ले आएंगे और ये 2.7 को यहाँ ले आएंगे। तो कुल मिलाकर अब हमें number line पर कितना दिखने लगा, ये हो जाएगा, इसको जब बड़ा करके देखेंगे लेंस की सहायता से तो यहाँ हो जाएगा 2.6, यहाँ हो जाएगा 2.7, ठीक है। और इसके बीचों बीच कितना होगा, तो इसको बीचों बीच होगा 2.65। और यहाँ पे बात करें तो यहाँ हो जाएगा 2.61, 2.62, 2.63, 2.64 होगा। और यहाँ क्या होगा 2.66, क्योंकि 65 है, 2.2.67, 2.68, 2.69 ये होगा। अब हमको करना क्या है, फिर देखिए तो हमें 2.67, ठीक है, अब यहाँ पर 2.6 से 2.7 के बीच ला दिए। अब हमें कितना चाहिए, 2.6 के बाद एक और 6 चाहिए, तो 2.66, देखिए डबल सिक्स है ना, तो 2.66 से लेकर उसके अगला नंबर तक अगर आपको फिर से लेंस की सहायता से इसको जूम करके देखना पड़ेगा, ठीक है। हम क्यों इसको घेरा लगा रहे हैं, क्योंकि हमको 2.665 चाहिए। तो 2.665 कब आएगा, तो 2.66 और 2.67 के बीच में आएगा। तो फिर इसको आप नीचे लाइए, इसको जब बड़ा करके देखेंगे तो अब ये हमें क्या नज़र आएगा, जरा देखिए। अब हमें ये नज़र आने लगेगा 2.66 और ये नज़र क्या आएगा, तो 2.67 और इसके बीच का क्या होगा, तो इसके बीच का होगा 2.665 होगा। तो अब हमें यही तो चाहिए, यही ना चाहिए, 2.665 चाहिए। तो आप इसको जो है एरो लगा देंगे कि यही मेरा 2.665 है। तो इस तरीके से रिप्रेजेंट किया जाता है लेंस की सहायता से किसी भी नंबर, real number को number line पे। चलिए एक और एग्जाम्पल देखते हैं। अब की बार एग्जाम्पल है एक और एग्जाम्पल है five point three seven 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 seven, ठीक है, इतना को हमें रिप्रेजेंट करना है। सबसे पहले आप ये देखिए कि एक number line बनाइए, number line बना दिए। यहाँ पे आप जीरो से स्टार्ट करना है, zero one two three four five six seven eight. अब आप देखिए कि पाँच पॉइंट है तो पाँच पॉइंट है तो पाँच है, तो पाँच और छः के बीच ना आएगा पाँच पॉइंट समथिंग, तो पाँच और छः के बीच में आपको एक लेंस बनाना होगा। अब एक लेंस बना दिए यहाँ पे, यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा से ये पकड़ने वाला है, पकड़ने वाला अच्छा से बना दीजिएगा। तो ये एक लेंस है। तो अब जब इसको लेंस से देखेंगे तो यहाँ पे जूम करके ऐसे कुछ दिखाएगा, यानी कि यहाँ पे दिखाने लगेगा पाँच और यहाँ पे दिखाने लगेगा छः। अब इसके बीच में कितना दिखाएगा, इसके बीचों बीच दिखाएगा पाँच पॉइंट पाँच, और इधर कितना कितना दिखाएगा तो पाँच पॉइंट एक, पाँच पॉइंट दो, पाँच पॉइंट तीन, पाँच पॉइंट चार। यहाँ कितना दिखाएगा तो पाँच पॉइंट छः, पाँच पॉइंट सात, पाँच पॉइंट आठ, पाँच पॉइंट नौ, इतना दिखाएगा। अब पाँच पॉइंट कितना चाहिए, तीन चाहिए ना, तो पाँच पॉइंट तीन और पाँच पॉइंट चार के बीच, तो तीन और चार के बीच आपको लेंस लगाना पड़ेगा। यानी कि लेंस कहाँ लगाना है तो देखिए पाँच पॉइंट तीन है ना, पाँच वाला के, के बाद हम लोग लेंस लगा लिए, पाँच के बाद छः तक के लेंस लगा लिए, फिर पाँच पॉइंट में चाहिए तीन, तो पाँच पॉइंट तीन और उसके आगे एक पॉइंट वाला दोनों के बीच लेंस लगा दिए, तो लेंस लगा दिए तो कुछ इस तरीके से लेंस देखेगा, ठीक है। अब यहाँ पे जब आप इसको जूम कीजिएगा तो कितना बनेगा, इसको जूम करेंगे तो इस तरीके के बनेगा, यानी कि ये वाला हम एरो मार रहे हैं का मतलब क्या हुआ, ये वाला एरो दिखा रहा है यहाँ पे पाँच पॉइंट तीन दिखाने लगेगा और ये वाला दिखाने लगेगा पाँच पॉइंट चार, ठीक है। यानी कि आपको कहाँ लेंस रखना है तो हम पहले पाँच पे लेंस रखें, पाँच और छः को लेकर उसके आगे रखना है, फिर आया पाँच पॉइंट एक, पाँच पॉइंट दो, इस तरह से आपको दिखेगा। अब आपको लेंस कहाँ रखना है तो पाँच पॉइंट तीन और उसके आगे पाँच पॉइंट चार पे लेंस रखना है। तो जैसे ही लेंस रखेंगे तो अब इसको क्या करके दिखाएगा, जूम करके दिखाएगा, बड़ा करके, तो पाँच पॉइंट तीन यहाँ दिखेगा और पाँच पॉइंट चार यहाँ दिखेगा। अब जरा इसको बीचों बीच का बात करें तो कितना मिलेगा, पाँच पॉइंट तीन पाँच, और यहाँ पे कितना कितना होगा सबका वैल्यू लिख देंगे, पाँच पॉइंट तीन एक, पाँच पॉइंट तीन दो, पाँच पॉइंट तीन तीन, पाँच पॉइंट तीन चार। यहाँ कितना बनेगा? पाँच पॉइंट तीन छः, पाँच पॉइंट तीन सात, पाँच पॉइंट तीन आठ, पाँच पॉइंट तीन नौ। इस तरीके से हमें बनेगा। लेकिन अब देखिए तो हमें क्या चाहिए? पाँच पॉइंट तीन सात चाहिए। तो तीन सात कहाँ है? तो तीन सात यहाँ है। तो इसके आगे वाला को लेकर एक और हमें लेंस बनाना है। तो और लेंस बना दिए यहाँ पे, ठीक है। तो और लेंस यहाँ पे बना दिए। अब 5.37 और 5.38 को अगर जूम करके देखेंगे तो क्या बनेगा? इसको और इस पॉइंट को अगर जूम करके देखेंगे तो कुछ ऐसा बनेगा। यहाँ पे क्या बनेगा? यहाँ पे बनेगा पाँच पॉइंट तीन सात और यहाँ पे बनेगा पाँच पॉइंट तीन आठ, ठीक है। और इसको बीचे बीच क्या बनेगा? तो पाँच पॉइंट तीन सात पाँच बनेगा, क्योंकि तीन सात है तो यहाँ तीन सात पाँच बनेगा। तो यहाँ कितना होगा? पाँच पॉइंट तीन सात एक हो गया, यहाँ दो हो गया, यहाँ तीन हो गया, यहाँ चार हो गया। समझ रहे हैं? आप इसको लिख दीजिएगा, पाँच पॉइंट तीन सात एक से शुरू होगा, वैसे ही दो तीन चार पाँच, फिर यहाँ कितना होगा? पाँच पॉइंट तीन सात छः होगा, यहाँ पाँच है तो छः सात आठ नौ और ये खुद दस हो जाएगा। तो कुल मिलाकर अब हमें कितना चाहिए? तो पाँच, तो यहाँ पे हम लोगों को अब क्या चाहिए? पॉइंट के बाद 5.37 आ गया, दो डिजिट तक के तो आ गया, पॉइंट के बाद फिर सेवन चाहिए। तो ये सेवन कब आएगा? तो 5.37 यहाँ होगा और 5.378 यहाँ होगा। तो अब इसको करके जूम करके देखना होगा, यानी कि आपको ऐसे ही जूम करते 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 आपको देखते चले जाना है। तो यहाँ पे कितना है? 5.376 है ना, हमको तो 377 चाहिए। तो आप हमेशा इसको ऐसे ही बनाते चल जाएंगे आगे की तरफ, और जब तक कि हमें पॉइंट के चार पाँच डिजिट तक जितना नहीं आ जाता है आप चीज़ों को काम वैसे ही करते चले जाएंगे। तो एक क्वेश्चन हम आपको और देते हैं अपने तरफ से, जैसे क्वेश्चन ऐसे भी रह सकता है, 2.42 को आपको दिखाना है रिकरिंग, कहाँ पे? तो अप टू फोर डिजिट, कितना डिजिट तक? फोर डिजिट तक। तो इसका पहले कहने का तरीका क्या है, चार डिजिट का मतलब क्या हुआ? इसका मतलब तो ये हुआ कि 2.4242424242 ऐसे इनफाइनाइट तक, लेकिन हमें चार डिजिट तक ही दिखाना है। का मतलब ये हुआ कि 2.4242 इतना ही तक आप खाली number line पे शो कीजिए। तो आप समझ पा रहे होंगे इन चीज़ों को कि हम लोग कर कैसे रहे हैं। आपको सबसे पहले जितना नंबर बोलेगा उसके उसके बीच में लेंस लगाना है, फिर उसको जूम करके देखना है तो ऐसा दिखेगा। फिर आपको 5.3 चाहिए तो 5.3 और 4 के बीच लेंस लगाएंगे, तो जब इसको लगाएंगे तो 5.31, 32, 3 ऐसे करके दिखाई देगा।
फिर आपको क्या चाहिए, 5.37 चाहिए, तो 5.37 और 8 के बीच लगाएंगे तो आपको जो दिखेगा फिर उसको जूम करेंगे और तब तक करते रहेंगे कि जब तक ये दो, दो चार एक पाँच डिजिट तक नहीं आ जाता है। ठीक है, अगर पाँच डिजिट तक आ जाता है तो हम लोग इसको आराम से कर लेंगे। तो आपको एक क्वेश्चन दिए हुए हैं 2.42 का, चार डिजिट तक के आप number line पे दिखाइए। तो चार डिजिट तक के हम लोग number line पे कैसे दिखाएंगे, तो चार डिजिट का मतलब ये हुआ कि इतना और इतना को दिखा देंगे। पहले आप दो और तीन के बीच लेंस रखिएगा, उसके बाद 2.1, 2.2, 2 पॉइंट ऐसे आएगा, तो आप 2.4 और 2.5 के बीच रखिएगा, तभी ना 4 के आगे जो उसके नंबर के बीच में आएगा। तो बहुत ईजी है। और आपको तो एक वर्क्स दिए हैं करने के लिए, 2.42 को हम लोग number line पे कैसे दिखाएंगे। इसके साथ साथ एक्सरसाइज 1.4 का भी आपको खुद से सॉल्यूशन करना है। ये भी ऐसा ही क्वेश्चन है, जो एक्सरसाइज फाइव वन पॉइंट फोर है, इसमें भी वही क्वेश्चन बोल रहा है जैसा कि अभी हम लोग क्वेश्चन सीखें। किसी भी रियल नंबर को रिप्रेजेंट करने के लिए number line पे, किसी भी रियल नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करते हैं number line पे, वो तरीका अभी हम लोग सीख रहे थे। तो चलिए, उम्मीद है कि आप इन चीज़ों को अच्छे से सीख गए होंगे। तो आप ये वाला क्वेश्चन को ट्राई करके आप ज़रूर सेंड कीजिए। और एक्सरसाइज 1.4 में मात्र दो क्वेश्चन है, आप इसको ज़रूर बनाइए। तो इसी के साथ इस क्लास को, आज के क्लास को समाप्त करते हैं। धन्यवाद।